Techniblogic.com.
Hi welcome back to Techniblogic Hindi. आज की सबसे पहली न्यूज़ है Epic Game Store की तरफ से। Epic Game Store एक काफ़ी पॉपुलर प्लेटफॉर्म है जहां से आप गेम परचेज करके खेल सकते हैं। Epic Game Store का कंपटीशन चलता रहता है स्टीम की तरफ से। स्टीम में और भी कई सारे फीचर्स हैं जिसकी वजह से एपिक गेम्स यूजुअली स्टीम से पीछे रहता है। एपिक गेम्स को ज़्यादा लोग पसंद नहीं करते। एपिक गेम्स बस इसलिए चलता रहता है because वो फ्री गेम्स हर वीक देता है। एपिक गेम्स ने अब ये प्लान किया है कि वो डिस्कॉर्ड जैसा सिस्टम लेके आने वाला है अपने प्लेटफॉर्म पर, जिससे प्लेयर्स आपके चैट कर सकते हैं एक दूसरे से, इन गेम भी कर सकते हैं इसकी मदद से। ये एक तरह का Party system Setup तैयार करने का प्लान कर रहे हैं। ये अभी कब तक आएगा ये इन्होंने रिवील नहीं किया है, बट चांसेस are कि कुछ आने वाले महीनों में कुछ ना कुछ नए अपडेट्स आपको देखने को मिल सकते हैं। Panasonic अपने कुछ कैमरास जैसा कि S1H, S1 और BGH1 इन कैमरास के लिए एक firmware अपडेट लेके आ रहा है, जिसके चलते आप उसमें 6K video recording भी कर सकते हैं। Bloomberg की एक रिपोर्ट से पता चल रहा है कि जो आपका अभी करंट iPad Pro का लाइनअप है वो रिफ्रेश किया जा रहा है, पूरा अपडेट होके आने के चांसेस हैं। इसके र्यूमर्स ये आ रहे हैं कि जो आपका M1 chip use हो रहा है आपके कुछ मैकबुक्स में, उसके सिमिलर कंप्यूटिंग कैपेसिटी का कोई पावरफुल चिप यूज़ करने वाला है iPad Pro। Sony ने अभी एक डिसीजन लिया है जो कि पर्सनली मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा था। उन्होंने ये अनाउंस किया है कि जो आपका PlayStation users हैं उनको फ्री में आपके Horizon Zero Dawn की कॉपीज़ मिल जाएंगी। जो PlayStation खेलते हैं उसके लिए आपको कुछ भी परचेज नहीं करना, आपको फ्री में ये कॉपी मिल जाएगी। ये काफ़ी अच्छा गेम है, काफ़ी ब्यूटीफुल और स्ट्रॉन्ग स्टोरी लाइन लगी मुझे इस गेम की। अगर आप PlayStation use करते हैं तो डेफिनेटली इस गेम को ज़रूर खेलिएगा। Lucid Air की तरफ से एक electronic vehicle next year launch होने वाली है। इस व्हीकल का मेजर सेलिंग पॉइंट या फिर जो मेजर हाईलाइट वो ये है कि इसमें Dolby Atmos को यूज़ किया गया है। इसके interiors में 21 स्पीकर का सेटअप अंदर दिया गया है। डेफिनेटली काफ़ी अच्छा साउंड होने वाला है इसके अंदर। बाकी स्पेक्स अच्छे होते हैं कि नहीं ये नहीं मालूम, लेकिन हाँ चांसेस are कि वो भी अच्छे ही होंगे। एंड इस electric व्हीकल की स्टार्टिंग प्राइस रखी गई है ऑलमोस्ट सेवेंटी थाउजेंड डॉलर से। YouTube Studio डेस्कटॉप वर्जन जो है उसके लिए एक नया अपडेट और एक नया फीचर लेके आ रहा है। इस फीचर में है क्या, सपोज आपने कोई एक वीडियो अपलोड की एंड अगर उसमें कोई कॉपीराइट का इशू है वो जब आप अपलोड करते हैं उसके बाद आपको मालूम चलता है, लेकिन इस फीचर की हेल्प से जब आप उसको अपलोड कर देंगे लेकिन अभी उसको पब्लिश नहीं किया है, लेकिन अब इस पर आप ये कॉपीराइट वाला जो एक तरह का स्कैन करेगा आपका पब्लिश करने से पहले, तो पहले ही आपको बता देगा कि क्या पोटेंशियल कोई रिस्क है कि नहीं आपके वीडियो में, या फिर कोई ऐसा कंटेंट यूज़ हुआ है या नहीं। तो एक डेफिनेटली काफ़ी अच्छी न्यूज़ है जो यूट्यूब क्रिएटर्स हैं, क्योंकि उनको हमेशा कॉपीराइट स्ट्राइक मिल जाता था अगर वो अपलोड कर देते थे एंड लेटर बाद में कोई कंपनी आके इसके खिलाफ कॉपीराइट या कोई इशू इसके रिलेटेड कोई उठाता था। Intel ने एक नया वीडियो लॉन्च किया है जिसमें वो टॉन्ट कर रहे हैं Apple के मैकबुक को, Apple के टैबलेट्स को। बेसिकली इस वीडियो में एक आपके एक्टर को यूज़ किया गया है जो कि एक्टर ये Apple ने यूज़ किया था काफ़ी साल पहले, जिसमें वो पीसीज को मॉक कर रहे थे। इस बार Intel ने उस एक्टर को हायर किया है एंड वो इसी तरह का वीडियो लॉन्च किए हैं। देखने में ये वीडियो काफ़ी टेक क्रिएटर्स जो है उन्होंने बोला कि ये काफ़ी डेस्परेट अटेम्प्ट है Intel की तरफ से, because Apple ने Intel का साथ तो छोड़ ही दिया है उनके प्रोसेसर यूज़ करने का। Intel की डिमांड भी काफ़ी कम होती जा रही है गिवन that हाँ अभी तक वो मोनोपोली में थे, लेकिन अब धीरे धीरे AMD catch up कर रहा है, धीरे धीरे Apple ने भी अपना एम वन चिप्स यूज़ करना शुरू किया है। सो डेफिनेटली देखने में इतना तो मालूम चल रहा है कि Intel की डिमांड थोड़ी सी कम तो ज़रूर हुई है। अब वो इस तरह के वीडियोज़ ला रहे हैं तो अब देखते हैं कि कुछ फ़र्क पड़ता है या फिर नहीं पड़ता। Wikipedia ने अब तक इतने सालों तक फ्री इन्फॉर्मेशन दी है। बेसिकली जो उनका सोर्स ऑफ इनकम रहा है वो हमेशा डोनेशंस की तरफ से रहा है। कभी गूगल ने डोनेट किया, फिर किसी और कंपनी ने, कभी लोगों ने डोनेट किया। इस तरह से Wikipedia धीरे धीरे चलते आ रहा है। रिसेंटली Wikipedia ने यह डिसीजन लिया है कि जो भी बड़ी टेक कंपनीज हैं, जो भी Wikipedia से डेटा उठाती हैं, जो बल्क में उठाती हैं, बल्क डेटा यूज़ करती हैं, अब उन कंपनीज़ को एक फ़ी देनी पड़ेगी इस सर्विस को यूज़ करने के लिए। नॉर्मल यूज़र अभी भी उसको यूज़ कर सकते हैं, गिवन that अगर आप Wikipedia का कोई डेटा कहीं यूज़ कर रहे हैं तो डेफिनेटली उसके एट्रीब्यूट शेयर करें, कहाँ से सोर्स है, कौन सा लिंक यूज़ किया है, कौन ऑथर है, ये सब तरह की चीज़ें जो भी बेसिकली आप यूज़ करते हैं वो तो आपको करना ही चाहिए। इसके अलावा कंपनीज़ के लिए ये है कि अब Wikipedia को उनको पे करना पड़ेगा उसका डेटा यूज़ करने के लिए। Samsung Galaxy M12 आज india में आपका सेल पे चला जाएगा। इसकी pricing ten thousand nine hundred ninety nine rupees है, चार G B RAM, sixty four G B storage option के लिए। एक्सिनॉस एट फिफ्टी प्रोसेसर यूज़ किया है इसमें एंड सिक्स पॉइंट फाइव इंचेस की स्क्रीन है। Redmi Note 10 Pro Max आज india में पहली बार सेल पे जाने वाला है। इसकी स्टार्टिंग प्राइस है eighteen thousand nine hundred ninety nine rupees, six G B RAM, sixty four G B storage. इसका मेजर फीचर बस कैमरे की वजह से इसको थोड़ा सा हाइप किया गया है, बाकी कुछ और इसमें मेजर चेंज नहीं है। आसूस का स्ट्रिक्स सीरीज जो है लैपटॉप की एंड आसूस का टफ ए फिफ्टीन लैपटॉप्स india में रिफ्रेश्ड हार्डवेयर यानी कि नए हार्डवेयर के साथ आ चुके हैं। जो आपका आसूस स्ट्रिक्स जी फिफ्टीन है उसकी starting price one lakh fifty eight thousand rupees के अप्रॉक्सीमेटली रखी गई है एंड आर टी एक्स थर्टी सेवेंटी का ग्राफिक कार्ड यूज़ हुआ है उसमें। जो आपका आसूस का टफ ए फिफ्टीन मॉडल है वो one lakh three thousand rupees तक है उसकी प्राइसिंग एंड उसमें R T X thirty sixty use किया गया है। आज के tech news में बस इतना ही। अगर आप किसी न्यूज़ के बारे में डिस्कस करना चाहते हैं तो कमेंट ज़रूर करिएगा। Don't forget to subscribe to our channel and thank you for watching.
Techniblogic.com.